हलो स्टुडेंट्स, बेसिक मैट्स में फिर से स्वागत है, आज हमें प्रूब करना है, वेरिफाई करना है कि XQ प्लस YQ पराबर होता है, X प्लस Y, प्रेकेट में और दूसरे प्रेकेट में X स्क्वेर माइनस X Y प्लस Y स्क्वेर, ओके, ठीक है, तो हम एक आइडेंटिटी स इसकी शुरुआत करते हैं, हमारे पास आइडेंटिटी है, आइडेंटिटी है हमारे पास, X प्लस Y whole Q, इस इकुल तो किता होता है, X क्यूब प्लस Y क्यूब प्लस 3XY, ब्रेकेट में, X प्लस Y, ओके, यह हमें मौलुम है, अब यहाँ से हमें करना है, देखिए, ट्रांसवर, ओके, ट्रांसवर, ट्रांसवर करेंगे, किसके ट्रांसवर करना है हमें, इस पूरे पत का इस तरफ, ठीक है, इस पूरे पत का इस तरफ, means, यहाँ पर हो जाएगा, X प्लस Y whole Q, ठीक है, यह वाला माइनस में जाएगा माइनस 3xy bracket में x plus y is equal to यह चल रहा हमारा x cube plus y cube ओके यहां से देखिए हमें x plus y common निकल रहा है हां निकाल लेंगे x plus y common तो इस bracket में बचेगा हमारे पास x plus y का square minus यहां से स्रिफ 3xy बचा है हमारे पास यह हमारा x cube plus y cube जैसे का वैसा चल रहा है ओके अब हमें bracket इसे यहां पर identity लगाने कौनसी x a plus b whole square is equal to a square plus b square plus 2ab यहां पर लगेगी x plus y तो प्रोपर्टी लगाएंगे x square plus y square plus 2ab साथ में चला sorry x x y 2xy आएगा sorry ठीक है और यहां पर 3xy चल रहा है is equal to x cube plus y cube ठीक है तो यहां पर हमें दिख रहा है x plus y जैसे का ऐसा है x square plus y square माइनस 3xy में से 2xy गया तो माइनस xy ही बचता है is equal to x cube plus y cube अब हम इसे arrange करना है हमें x cube plus y cube is equal to x plus y दूसरे bracket में x square माइनस x y plus y square यह प्रूव हो गया हमारा या कि हमारा अशर प्रूव